अपने एलाइज को अपने साथ नहीं रख पा रहे हैं। उद्धव ठाकरे जो हैं वो भी चौकीदार चोर है जैसे लफ्ज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो राहुल गांधी ने उसे पॉपुलर किया हुआ है। तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपके एलाइज इस वक्त चुनावी रिजल्ट्स देखकर थोड़ा सा मसल फ्लेक्सिंग कर रहे हैं?
देखिए, हमें पूर्ण बहुमत मिला, लेकिन हमने गठबंधन का जो धर्म है उसका पालन किया। साथी दलों को साथ लेकर के हमने सरकार में सबको जोड़ने का प्रयास किया है। आज भी सरकार चलाते हैं तो सबके साथ विचार विमर्श कर करके हम चलाते हैं, सारे निर्णय सहमति से होते हैं। लेकिन ये बात सही है कि स्टेट का अपना एक पॉलिटिक्स होता है और हमारे साथी दल भी ग्रो करे ये उनकी इच्छा रहेगी और हम भी चाहेंगे वो ग्रो करें। हम कभी नहीं चाहेंगे कि हमारा साथी दल एट the cost of साथी दल हम बड़े बने, ये हम कभी नहीं चाहेंगे। कांग्रेस का खेल ये है, आपने देखा होगा कांग्रेस के साथ जितने दल जुड़े हैं, आखिरकार ये एक, एक गठबंधन की एक विशेषता है कांग्रेस वाले कि सारे लोग हैं वो कभी न कभी कांग्रेस में से निकले हुए कांग्रेस के खिलाफ आवाज़ उठा करके बाहर आए हुए लोग हैं या कांग्रेस विरोधवाद में से पैदा हुए लोग हैं, और वही जब कांग्रेस के पास जाते हैं तो सबसे पहले कांग्रेस उनको बलि बना देती है, कांग्रेस उनको खा जाती है, ख़त्म कर देती है। हमारा केस ऐसा है कि जो भी हमसे जुड़ता है वो फलता है, फूलता है, खिलता है। तो हमारी कोशिश ये रहती है कि हमारे साथी दल खिले, कहीं कुछ छोटी मोटी किसी की अपेक्षा रहेगी तो उनको मन करता है कि दबाव डालने से शायद फ़ायदा मिलता है तो कोई वो रास्ता लेता है, किसी को लगता है नहीं मिल बैठ करके बातचीत करने से फ़ायदा होता है तो वो रास्ता लेता है। तो राजनीतिक दलों के अपने अपने स्वभाव रहते हैं, लेकिन हमारी कोशिश है सबको साथ लेकर के चलना, सबकी सुनना, सबकी बात को मान करके निर्णय करना। और देश में ये जो एक कल्चर बना है जिसमें हमने रीजनल एस्पिरेशंस को महत्व देना ही होगा और मैं इसमें कमिटेड हूँ। रीजनल एस्पिरेशंस को नकार करके देश नहीं चलाया जा सकता, क्योंकि मैं इसका महात्म्य समझता हूँ और इसलिए भारतीय जनता पार्टी ज़्यादा सफल है इन सारी चीज़ों में।
क्योंकि आप चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं इसलिए। आप।